हेलो फ्रेंड, तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं हमदर्द का जानी मानी हम्दोरॉइड कैप्सूल के बारे में, जो मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं आपका हमदर्द का हम्दोरॉइड कैप्सूल है। इसको किस प्रकार प्रयोग की जाती है, इसके क्या-क्या फायदे और क्या-क्या बेनिफिट होता है, जो विशेषकर बवासीर में उपयोग करवाई जाती है इस कैप्सूल का। तो बवासीर की समस्या से अगर आप लोग परेशान हैं तो आप लोग हमारा इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि ये जो कैप्सूल है बवासीर में बहुत अच्छा काम करती है। तो पूरे विस्तार से इस वीडियो में जानेंगे हम्दोरॉइड कैप्सूल के प्रयोग करने के सही तरीके के बारे में। तो आप लोग हमारा इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आप लोग आज पहली बार देख रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम जानते हैं हम्दोरॉइड कैप्सूल के फायदे के बारे में पूरे विस्तार से। तो ये जो कैप्सूल है दोस्तों, एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है जो जड़ी बूटी के द्वारा इस कैप्सूल को तैयार की जाती है। एक पत्ते का 10 कैप्सूल रहती है, एक पत्ते में 10 कैप्सूल रहती है दोस्तों। देख रहे हैं इसमें आपका 50 कैप्सूल आता है एक डब्बा में, एक पत्ता में 10 कैप्सूल आता है। इस तरह से इसमें कैप्सूल आती है। यह हमदर्द का है दोस्तों, हमदर्द मेडिकल स्टोर में बहुत आसानी से एक कैप्सूल मिल जाती है। तो विशेषकर इसके जो फायदे होते हैं बवासीर में उपयोग करवाई जाती है। अगर आपको बवासीर की समस्या जैसे बवासीर में दर्द वगैरह जलन जो रहती है उसको दूर करती है, या ब्लड आने की जो शिकायत रहती है, मस्से में दर्द वगैरह जलन रहती है, तो इस कैप्सूल को लेने से अच्छा लाभ मिलता है। और ये आपका विशेषकर इस कैप्सूल का प्रयोग करने से जैसे आपका खूनी बवासीर है, खूनी बवासीर में इस कैप्सूल का उपयोग करने से खूनी बवासीर में लाभ होता है। जो ब्लड आने की जो समस्या रहती है, शौचालय जाने के बाद जो ब्लड आती है उसको रोकती है। और जो मस्से जो हो जाता है, मस्से में घाव वगैरह जलन सूजन आ जाती है उसको ठीक करती है और इसको सुखाती है दोस्तों। मस्से को धीरे धीरे सुखाकर उसको ठीक करती है। तो आप लोग इस कैप्सूल का अपने डॉक्टर और वैद्य के सलाह के अनुसार बवासीर में प्रयोग में ला सकते हैं। चलिए हम जानते हैं बवासीर का मुख्य कारण के बारे में। बवासीर किस कारण के वजह से होती है? तो बवासीर जैसे आपका बार बार कब्ज बना रहे, पेट की खराबी की वजह से बवासीर होती है। जैसे गैस की समस्या रहती है, पैखाना का सही ढंग से ना होना, कब्ज बना रहना, तो उससे आपको बवासीर हो सकती है। इसलिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने पेट को साफ करें, कब्ज को दूर कीजिए। कब्ज के लिए आप कब्ज के वाले दवा का इस्तेमाल कीजिए जिससे आपका पेट साफ हो सके। जैसे आपका त्रिफला चूर्ण, अभयारिष्ट का प्रयोग कीजिए आदि दवा अपने डॉक्टर या वैद्य के सलाह कब्ज को दूर करने के लिए उपयोग कर सकते हैं। और इसके साथ इस कैप्सूल का प्रयोग कीजिए, हम्दोरॉइड कैप्सूल, जो बवासीर में बहुत अच्छा काम करेगी दोस्तों। और इसके साथ जैसे आपके मस्से की जो समस्या है, मस्से हो जाती है, दर्द वगैरह जलन रहती है, उसके लिए आप एक होमदराइड का मलहम आती है, होमदराइड मलहम, उसको आप सुबह शाम मस्से पे लगाने से जलन वगैरह दूर होती है और मस्से को सुखाड़ कर गिरा देती है। दोस्तों अगर लगातार ये मलहम और कैप्सूल का उपयोग करते हैं तो। चलिए हम जानते हैं हम्दोरॉइड कैप्सूल का सेवन विधि और मात्रा के बारे में। आप लोग इस कैप्सूल का किस प्रकार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सेवन विधि मात्रा है इस कैप्सूल का एक से दो कैप्सूल दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी समस्या ज़्यादा हो तो एक से दो कैप्सूल दिन में तीन बार ले सकते हैं। अगर आपकी समस्या कम हो तो एक कैप्सूल सुबह शाम इस्तेमाल कीजिए। इस कैप्सूल का इस्तेमाल करने से पहले आप अपनी डॉक्टर और वैद्य के ही सलाह के अनुसार इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि उम्र के हिसाब से इसका डोज दिया जाता है, रोगों के अनुसार इसका डोज दिया जाता है, इसलिए इसको प्रयोग करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो चलिए जानते हैं हम इसकी एमआरपी का। तो इसकी एमआरपी के बारे में बात करें तो एक पत्ते का कीमत बत्तीस रुपया है, जो आपका एक यूनानी दवा है, जो आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर में बहुत आसानी से मिल जाता है। वहां से लेकर आप लोग इस कैप्सूल को प्रयोग कर सकते हैं। इस कैप्सूल का सेवन काल में जो परहेज की आवश्यकता होती है, गर्म चीज़ का उपयोग ना करें और जैसे ज़्यादा तेल वाला सामान का उपयोग ना करें और इस कैप्सूल का लगातार इस्तेमाल कीजिए। और चलिए तो हमारा वीडियो लास्ट होता है। अगर हमारा ये वीडियो आप लोगों के पसंद आया हो तो हमारा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, इसका रिप्लाई बहुत जल्द दूंगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।